आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं महजबीन शोएब। उच्चतम न्यायालय ने पूरे देश में पहली से आठवीं कक्षा तक हिंदी विषय को अनिवार्य करने के लिए केंद्र और राज्य सरकारों को निर्देश देने की याचिका पर सुनवाई करने से इनकार कर दिया है। न्यायालय की युगलपीठ ने कहा है कि ऐसा करने से अन्य भाषाओं के प्रति भी ऐसी ही मांग उठने लगेगी। न्यायालय ने कहा कि इस बारे में सरकारें स्वयं निर्णय लें। सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत राशन प्राप्त करने वाले आर्थिक रूप से संपन्न परिवारों को पात्रता सूची से बाहर किया जाएगा। ऐसे परिवारों के नाम हटाने के लिए मापदंड तय कर दिए गए हैं। खाद्य आयुक्त विवेक पोरवाल ने बताया कि अंत्योदय अन्न योजना और प्राथमिकता परिवार श्रेणी में शामिल 24 श्रेणी के परिवार में से आर्थिक रूप से संपन्न परिवार अलग किए जाएँगे। खनिज साधन मंत्री राजेंद्र शुक्ल ने केंद्र से नेशनल जियो केमिकल मैपिंग और फिजिकल मैपिंग कार्य में मध्य प्रदेश को प्राथमिकता देने का आग्रह किया है। कल नई दिल्ली में राज्यों के ऊर्जा तथा खनिज मंत्रियों की बैठक को संबोधित करते हुए श्री शुक्ल ने कहा कि राज्य सरकार द्वारा प्रदेश की खनिज संपदा का विस्तृत सर्वेक्षण करने के लिए समयबद्ध कार्यक्रम तैयार किया जा रहा है। इससे खनिज संसाधनों का बेहतर दोहन किया जा सकेगा। श्री शुक्ल ने बताया कि प्रदेश में खनिज के अवैध परिवहन पर सख्ती से रोकथाम के लिए करीब सौ स्थानों पर जाँच, नाके स्थापित करने और मोबाइल ऐप वाहनों की जीपीएस ट्रैकिंग व्यवस्था लागू करने पर विचार किया जा रहा है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि भिंड के गौरी सरोवर को सुंदर सरोवर बनाया जाएगा। मुख्यमंत्री कल भिंड के गौरी सरोवर में कैनोइंग प्रतियोगिता का समापन कर रहे थे। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार द्वारा खेलों के लिए 300 करोड़ रुपए तक का बजट रखा गया है। उन्होंने कहा कि चंबल क्षेत्र में डाकू समस्या पूरी तरह से खत्म कर दी गई है। अब चंबल क्षेत्र में के समृद्ध विकास के लिए जिला प्रशासन द्वारा एक कार्य योजना बनाई जाए, जिसे राज्य सरकार स्वीकृति दे देगी। शिवपुरी जिले में चलाए जा रहे ग्रामोदय से भारत उदय अभियान के तीसरे चरण में प्रत्येक गाँव में एक तालाब का जीर्णोद्धार और निर्माण कराया जाएगा। यह अभियान एक मई से शुरू होकर 21 मई तक चलाया जा रहा है। जिला कलेक्टर ओम प्रकाश श्रीवास्तव ने बताया कि इस चरण में प्रधानमंत्री आवास के कार्य भी शुरू किए जाएँगे। उन्होंने कहा कि योजनाओं के तहत हितग्राहियों को लाभान्वित करने के लिए कार्य योजना भी बनाई जा रही है। वहीं आगर मालवा जिले में भी अभियान के तहत तालाबों के गहरीकरण का कार्य किया जा रहा है। स्थानीय विधायक गोपाल परमार ने कल ग्राम परसुखेड़ी के तालाब के गहरीकरण का कार्य शुभारंभ किया। इस कार्य पर 10 लाख रुपए खर्च किए जाएँगे।
राजस्थान की ओर से आ रही गर्म हवाओं के चलते प्रदेश के अधिकांश इलाकों में तेज गर्मी से जनजीवन प्रभावित है। पिछले 24 घंटों के दौरान अधिकांश स्थानों पर तापमान 41 डिग्री सेल्सियस से अधिक दर्ज किया गया है। खजुराहो में आज सबसे अधिक तिरतालीस डिग्री सेल्सियस तापमान बना हुआ है। मौसम केंद्र के अनुसार अगले एक दो दिनों तक ऐसा ही मौसम बना रहेगा। केंद्र ने अगले 24 घंटों के दौरान चंबल और ग्वालियर संभाग तथा उज्जैन, रतलाम, नीमच, मंदसौर, आगरमालवा, झाबुआ, अलीराजपुर, धार, बड़वानी, शहडोल, सिंगरौली और अनूपपुर जिले में धूल भरी आंधी और बौछारें पड़ने की संभावना जताई है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। प्रदेश में वित्तीय और डिजिटल लेन देन को बढ़ावा देने के लिए सागर में गृह मंत्री भूपेंद्र सिंह ने आज राज्य स्तरीय जागरूकता अभियान की शुरुआत की। इसका उद्देश्य माइक्रो फाइनेंस कंपनियों से जुड़े ग्राहकों और अन्य नागरिकों को जागरूक करना है। अनुसूचित वर्ग के प्रतियोगियों को लोक सेवा आयोग की परीक्षा के लिए निःशुल्क प्रशिक्षण दिया जाएगा। इसके लिए आवेदन बुलवाए गए हैं। आगरमालवा जिले के ग्राम जयसिंहपुरा के पास कल देर रात एक ट्रैक्टर ट्रॉली पलटने से बारह लोग घायल हो गए। सभी का इलाज जिला चिकित्सालय में किया जा रहा है। नरसिंहपुर जिले के पांच केंद्रों में समर्थन मूल्य पर अब तक संतानवे हजार क्विंटल से अधिक अरहर की खरीदी की जा चुकी है। भोपाल के मानव संग्रहालय में शैक्षणिक कार्यक्रम करो और सीखो के अंतर्गत आज से औराव जनजाति झारखंड की मुकोटा निर्माण कला पर प्रशिक्षणशाला आज से शुरू हो रही है। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचार का ये बुलेटिन समाप्त हुआ।